दस में से सात नंबर मुझे देंगे बहुत सारे लोग। अरे मेरे दोस्त, अगर आपकी आयु बीस वर्ष है, रिटायरमेंट से पहले ही आपको बहुत करोड़ों रुपए मिल जाने वाले हैं। इन्वेस्टिंग हो या लाइफ की कोई भी सक्सेस हो, टोटल सक्सेस इन्वेस्टिंग के अलावा जो इस बात को ठीक से समझ जाएंगे वो इससे खूब पैसा कमाएंगे, जिसको नहीं समझेगा। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा था compound interest is the eighth wonder of the world. Who he understand it earns it, who he don't understand it pay it. Compound interest विश्व का आठवां अजूबा है। जो इस बात को ठीक से समझ जाएंगे वो इससे खूब पैसा कमाएंगे, जिसको नहीं समझेगा वो इसके तरीके से हमेशा पे करता रहेगा और कभी भी उसकी पूंजी बहुत अधिक आगे नहीं बढ़ पाएगी, वो कभी भी rich नहीं बन पाएगा, बशर्ते वो कितनी भी इनकम कमाता हो। आइए इस बात को मैं एक उदाहरण के रूप में बताता हूँ। तीन दोस्त हैं, जय, वीरू और गब्बर। मूवी आपने देखी है शोले मूवी में, नाम मैंने इसलिए लिया ताकि आप ये खुद डिसाइड कर लें कि आप जय हैं, वीरू हैं या गब्बर हैं। और मान लेते हैं कि जय की इनकम बहुत कम है, पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ जय कमाता है, वीरू एक लाख रुपए महीना कमाता है और गब्बर पाँच लाख रुपए महीना कमाता है। आज के प्रेजेंट सिनेरियो को देखते हुए कोई भी व्यक्ति ये कह सकता है कि इसका जीवन मुश्किल में रहने वाला है, ये ठीक ठाक जीवन व्यतीत करेगा और इसकी लाइफ तो हमेशा लग्जरी रहने वाली है, ये दुनिया का बहुत अमीर आदमी बनने वाला है। फ्रेंड्स, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आप कितने पैसे कमाते हैं, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आप कितने पैसे कमाते हैं, फर्क इस बात से पड़ता है उस पैसे को आप कैसे मैनेज करते हैं। आपने देखा होगा न्यूज़ चैनल्स में भी दिखाते हैं, बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ एक समय पर बहुत rich थे, लेकिन बहुत लंबे समय बाद जब उनको देखा गया तो उनमें से कोई सड़क पर भीख मांग रहा था, कोई वृद्धाश्रम में रह रहा था, कोई अपने फ्लैट में ही अपना दम तोड़ रहा था। क्यों? क्योंकि उन्होंने पैसा तो बहुत कमाया, लेकिन पैसे को सही तरीके से मैनेज नहीं किया, सही तरीके से इन्वेस्ट नहीं किया, सही तरीके से यूटिलाइज नहीं किया, जिसकी वजह से अंत समय आते आते उनके पास कुछ भी नहीं बचा। और power of compound interest हमें यही बात सिखाती है कि हमें हमारी अर्निंग का कुछ ना कुछ परसेंट सेव करना चाहिए। मैं ये मान के चलता हूँ कि जय और वीरू दोनों ही अपनी इनकम का फोर्टी परसेंट सेव करते हैं और पच्चीस हज़ार का दस परसेंट फोर्टी परसेंट सेव करेंगे तो दस हज़ार होगा और एक लाख का फोर्टी परसेंट सेव करेंगे तो चालीस हज़ार होगा। गब्बर कुछ भी सेव नहीं करता क्योंकि गब्बर को लगता है मेरी इनकम पहले ही बहुत बढ़िया है, इतनी लग्जरी लाइफ में जी रहा हूँ और आने वाले समय में इनकम बढ़ने की ही पॉसिबिलिटी होती है। कोई भी व्यक्ति अनुमान ही नहीं लगा सकता कि भविष्य में उसकी इनकम घट जाएगी। हमेशा वर्तमान से ज़्यादा बेहतर भविष्य माना जाता है कि अगर मैं लाख रुपए कमाता हूँ तो आने वाले समय में एक लाख बीस हज़ार कमाऊंगा, डेढ़ कमाऊंगा, दो कमाऊंगा, पाँच कमाऊंगा। तो यही बात इन दोनों के साथ में। और इस बात से भी फर्क नहीं पड़ता कि आप कितना बचाते हैं, फर्क इस बात से पड़ता है कि आप अपनी बचत को कैसे निवेश करते हैं ताकि आपको मिलने वाला रिटर्न कई गुना हो। अभी पिछला वीडियो ही मैंने आपको बना के बताया था कि एक ही परिवार के पांच लोगों को दो दो लाख रुपए मिले और हर व्यक्ति ने अपनी योग्यता के हिसाब से अपने पैसे को निवेश किया और हर व्यक्ति सही था। किसी ने गोल्ड में किया, किसी ने प्रॉपर्टी में किया, किसी ने बिजनेस में किसी किया, किसी ने share market में किया। हर व्यक्ति ने अपनी ज्ञान, अपनी योग्यता, अपने अनुभव के आधार पर बिल्कुल सही निर्णय लिया था। लेकिन उसके बाद भी रिजल्ट सबके डिफरेंट थे। आप वो वीडियो जरूर देखिएगा, इससे पिछला वीडियो है। तो हम बात करते हैं कि सभी के सभी 40% सेविंग करते हैं, जिसमें से गब्बर कोई सेविंग नहीं कर रहा है। लेकिन वीरू सोचता है कि मेरा पैसा मुझसे ज़्यादा बेहतर कोई मैनेज नहीं कर सकता, इसीलिए मैं अपने पैसे को अपने ही पास सेव रखूंगा। सेविंग तो करूंगा पर कहीं और दूसरे को देने से अच्छा अपने पास ही रखूंगा। और बहुत सारे लोग आज भी जो ट्रेडिशनल तरीके से काम करते आ रहे हैं वो पाई पाई करके पैसा जोड़ते जाते हैं, लेकिन कुछ लोग पैसे को सही तरीके से निवेश करते हैं। कहते हैं जब आपका पैसा आपके लिए पैसा कमाता है तभी आपकी लाइफ में पैसा आपके लिए जब काम करता है तभी आपको पैसिव इनकम मिलती है और तभी आपकी ग्रोथ भी होती है। तो देखते हैं, जय ने दस हजार रुपये महीना ऐसी जगह निवेश किया जहां उसको बारह परसेंट का रिटर्न मिल रहा था। यही बात मैं आप लोगों से कहने वाला था कि दस में से सात नंबर मुझे देंगे। बहुत सारे लोग कहेंगे कि सर बारह परसेंट का निवेश कहाँ से मिल रहा है, रिटर्न कहाँ से मिल रहा है। दोस्तों बारह परसेंट का नहीं, पंद्रह का भी मिल रहा है, अठारह का भी मिल रहा है, बीस का भी मिल रहा है। आपको सही तरीके से निवेश करना आना चाहिए। ऐसे अगर आप सेफ एंड सिक्योर्ड चाहते हैं तो आप बैंक डिपॉजिट कर दें, साढ़े तीन चार पाँच परसेंट तक का आपको इंटरेस्ट मिलता है। और सेफ चाहिए आप एफडी कर दें, एफडी में आपको पाँच से साढ़े छः सात परसेंट तक का मिलता है। म्यूचुअल फंड्स खरीद लें, आपको कुछ और परसेंटेज मिलता है। share market में लगा दें, आपको बारह पंद्रह अठारह बीस पच्चीस तीस पैंतीस परसेंट तक मिल सकता है। बिजनेस में इन्वेस्ट कर ले तो आपको दस गुना, बीस गुना, पचास गुना, सौ गुना, पाँच सौ गुना तक भी मिल सकता है। और कई कई बिजनेस में दो हज़ार परसेंट का भी रिटर्न होता है। आप केवल चीज़ों को कॉन्सेप्ट के रूप में ध्यान से समझिए, क्योंकि समझेंगे तभी आपको चीज़ें समझ में आने वाली हैं। लेकिन अपने मन में ऑब्स्टेकल लगा के चलेंगे कि इतना परसेंट कैसे मिलेगा, तो शायद आप इन बातों को डीपली कभी समझ ही नहीं पाएंगे। और अगर सही समय पर आप समझ नहीं पाएंगे तो आप उसका फ़ायदा भी नहीं ले पाएंगे। ये चालीस हज़ार रुपये महीने हर महीने अपने पास जोड़ता है, तरह मतलब चालीस हज़ार, अस्सी हज़ार, आठ और चार बारह, एक बीस, ऐसे करते करते इसके पैसे इसके पास बढ़ते गए। पहले साल चालीस हज़ार रुपये महीना, फर्स्ट ईयर में कितने हो गए अड़तालीस, चार लाख अस्सी हज़ार, फिर नौ लाख साठ हज़ार। लेकिन जय जो था वो अपने पैसे को ऐसी जगह इन्वेस्ट करता रहा जहाँ बारह परसेंट का रिटर्न मिलता है। और ये कैलकुलेशन मैं नहीं कर रहा हूँ, आप बहुत आसानी से इन कैलकुलेशंस को चेक कर सकते हैं। अगर आप ये कैलकुलेशन चेक करना चाहते हैं तो आप गूगल क्रोम पर जाइए, गूगल पर जाने के बाद लिखिए compound interest कैलकुलेटर, तो आपको ऑटोमेटिकली compound interest कैलकुलेटर मिल जाएगा। और यहाँ पर आप सिंपल कैलकुलेशन कीजिए। मैं कहता हूँ इनिशियल बैलेंस मेरे पास कुछ भी नहीं है डालने के लिए, मैं केवल मंथली बैलेंस ही डालना पसंद करता हूँ। और कहता हूँ कि मुझे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है वो बारह परसेंट का मिल रहा है। और मैं कहता हूँ कि मैं इसको पैंतीस साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहता हूँ। पैंतीस साल मैंने कहा है, आप में से बहुत से लोग कहेंगे पैंतीस साल कौन इंतज़ार करेगा। अरे मेरे दोस्त, अगर आपकी आयु बीस वर्ष है तो पैंतीस साल में का मतलब पचपन साल की उम्र, जब रिटायरमेंट से पहले ही आपको बहुत करोड़ों रुपए मिल जाने वाले हैं। ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि निवेश आप कितने समय के लिए करते हैं। मैं एग्जाम्पल के रूप में यहाँ पर ले रहा हूँ।
फाइन। और हर महीने के एंड में आप दस हज़ार रुपये महीना जमा करते हैं, ठीक है, at the end of the every month. और यहाँ पर इन्फ्लेशन गैप होता है एक, हमेशा इकोनॉमी में आज की जो पैसे की वैल्यू है वो कल घट जाने वाली है, तो इन्फ्लेशन रेट आप डाल सकते हैं। हमारी इकोनॉमी में साढ़े छः से सात परसेंट, साढ़े सात परसेंट तक इन्फ्लेशन गैप है। मतलब जो वैल्यू आज एक लाख रुपए की है वो आज से एक साल बाद एक लाख सात हज़ार की हो जाने वाली है। तो इन्फ्लेशन को अभी हम छोड़ते हैं, सिंपल कैलकुलेशन है। आप अपनी इन्वेस्टमेंट, अपने रेट ऑफ रिटर्न, अपने इन्फ्लेशन के हिसाब से कैलकुलेट कीजिएगा। इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको निवेश करना है, ना कि इन कैलकुलेशंस पर बहस करना है कि भाई कितने परसेंट मिलना चाहिए। तो चलो कैलकुलेट करके देखते हैं। वो कहानी तो आपने सुनी होगी, compound interest के बारे में कहानी थी कि एक राजा के यहाँ पर एक भिक्षु आया, उसने कहा कि राजा मैं आपसे दान लेना चाहता हूँ। राजा ने कहा जो चाहिए वो मांग लो। तो उसने कहा राजा साहब शतरंज के इस जो बिसात है शतरंज की, उसमें हर बिसात पर एक दाना डालते जाएँ और अगले अगले खाने में उसको डबल करते जाएँ। तो राजा ने कहा तुच्छ प्राणी, तू मुझसे इतनी छोटी सी चीज़ मांग रहा है। दोस्तों तीस तक पहुंचते पहुंचते ही वो अमाउंट जो था चावल के दाने का वो कई टन बैठ गया, और जब वो चौंसठ तक पहुंचा तब तक इस ब्रह्मांड पे जितना अनाज था उतना अनाज भी वो पे नहीं कर पाया, दे नहीं पाया। तो यहाँ पर देखते हैं हमने टोटल डिपॉजिट कितना किया। दोस्तों हमने दस हज़ार रुपये महीने जब डिपॉजिट किया तो हमारा डिपॉजिट हो गया बयालीस लाख रुपये। बारह परसेंट का इंटरेस्ट इन्फ्लेशन मिला के हमारा एनुअल एवरेज रेट twelve point six eight आ गया। और यहाँ पर आप सारी समरी देख सकते हैं कि बारह लाख रुपये, एक लाख बीस हज़ार रुपये आपके एक साल में जमा हुए। इंटरेस्ट मिला आपको छः हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये, जो कि कोई बहुत बड़ा इंटरेस्ट नहीं है। एक बीस पर आपको छः हज़ार आठ सौ कुछ मिला तो एक लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये यहाँ पर आपका अमाउंट हो गया। compound interest की पावर ना लंबे समय में पता चलती है। शुरुआत में compound interest बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं करता है, कई बार दिखाई नहीं देता है। ठीक उस तरह से जब आप पार्क जाना शुरू करते हैं, योगा करना शुरू करते हैं, जिम करना शुरू करते हैं, तो स्टार्टिंग में आपको रिजल्ट नहीं दिखते, लेकिन वो रिजल्ट धीरे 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 एक्युमुलेट होते रहते हैं, इकट्ठे होते रहते हैं और लास्ट के समय पर आते आते आपको बहुत बड़ा चेंज दिखाई देता है। मतलब पहले दिन का फोटोग्राफ और नब्बेवें दिन का फोटोग्राफ देखते हैं, एक साल बाद का फोटोग्राफ देखते हैं, सब कुछ बदल चुका होता है, क्योंकि बहुत धीरे धीरे परिवर्तन हो रहा होता है। और मेरे जीवन में ऐसा हुआ है, आप चाहें तो मेरी पिछली पुरानी दो साल पहले, तीन साल पहले, पाँच साल पहले की वीडियो उठा के देखें। एक सौ दो किलो का व्यक्ति सिक्सटी सेवन के जी वेट तक आया, सिक्स पैक एब्स तक मैंने अचीव किया। तो पावर ऑफ कंपाउंडिंग यहाँ पर काम करती है, निरंतर आपको प्रयास करना होता है। यदि आप ऐसे ही निवेश करते जाएंगे तो लगातार आपका निवेश बढ़ता रहेगा। बीस साल के अंदर आपने चौबीस लाख डिपॉजिट किए, लेकिन आपका अमाउंट हो जाने वाला है अट्ठानवे लाख बानवे हज़ार, मतलब लगभग एक करोड़ के आसपास। यही बात मैं अगर पच्चीसवें साल में करूंगा तो आपने कुल टोटल डिपॉजिट किया तीस लाख, लेकिन एक करोड़ सत्तासी लाख अट्ठासी हज़ार चार सौ छियासठ रुपये आपके हो जाने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये डिसिप्लिन पे डिपेंड करता है कि आप कितना डिसिप्लिन मेंटेन करते हैं। जितना बेहतर डिसिप्लिन आप मेंटेन करेंगे, इन्वेस्टिंग हो या लाइफ की कोई भी सक्सेस हो, टोटल सक्सेस इन्वेस्टिंग के अलावा टोटल सक्सेस जो डिपेंड करती है वो डिसिप्लिन पे डिपेंड करती है। फाइन। पैंतीसवें साल अगर आप देखते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे कि आपने कुल जो राशि जमा की है बयालीस लाख रुपए, लेकिन वो अमाउंट हो गया आपका छः करोड़ तिरतालीस लाख नौ हज़ार पाँच सौ चौरानवे रुपये।
अब यहाँ पर बात वही आती है कि बहुत सारे लोगों के मन में बहुत सारे प्रश्न होंगे और कमेंट्स में यहाँ पर लिखना शुरू कर देंगे कि इतनी इनकम, इतना इन्वेस्टमेंट, इतना कैसे हम करेंगे, कब तक करेंगे। मैंने एग्जाम्पल दस हज़ार रुपये सेविंग लिया है और जैसे जैसे आपकी इनकम का स्लैब बढ़ता जाएगा तो क्या आप हमेशा दस हज़ार रुपये डिपॉजिट करेंगे? हो सकता है आने वाले समय में आपकी इनकम पच्चीस से पैंतीस चालीस हज़ार रुपये हो जाए और आप दस हज़ार की जगह पंद्रह हज़ार रुपये महीना डिपॉजिट करना शुरू कर दें, पच्चीस हज़ार रुपये महीना डिपॉजिट करना शुरू कर दें। कई महीने ऐसे होंगे आप डिपॉजिट नहीं भी कर पाएंगे। कई बार ऐसा होगा कि आपको कहीं से इनिशियल कोई अमाउंट मिल गया, वो आपने इकट्ठा डिपॉजिट कर दिया, वन टाइम इन्वेस्टमेंट कर दिया, तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट का रिटर्न भी आपको मिलने वाला है। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है। अगर यही बात हम देखेंगे कैलकुलेशन के आधार पर, फर्स्ट ईयर आपको मिला एक लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये, जबकि इसको मिला चार लाख अस्सी हज़ार रुपये। सेकेंड ईयर ये अमाउंट नौ लाख साठ हज़ार और यहाँ पर हमारा हो गया दो लाख सत्तर हज़ार के आसपास। यहाँ पर आठ लाख सोलह हज़ार और यहाँ पर चौबीस लाख, यहाँ तेईस लाख, यहाँ अड़तालीस लाख, यहाँ पचास लाख, यहाँ बहत्तर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इनकम जो है वो प्लस में चल रही है। हर महीने के हिसाब से चालीस हज़ार रुपये जुड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं। और यहाँ पर क्या हो रहा है, हर महीने दस हज़ार पर आपको इंटरेस्ट भी मिलता जा रहा है और अगली बार वो इंटरेस्ट आपका प्रिंसिपल बन जाता है और उस प्रिंसिपल भर पर ही आपको इंटरेस्ट मिलता है, जिसकी वजह से पावर ऑफ कंपाउंडिंग काम करती है। अगर आप यहाँ तक भी देखेंगे ना तो यहाँ तक भी आपको लगेगा कि अभी जो ये पैसा जोड़ रहा है इसका है अड़तालीस लाख रुपए और उसका तेईस लाख रुपए। दोस्तों नेक्स्ट ईयर जब आप चेक करेंगे ना तो यहाँ पचास लाख है या बहत्तर लाख है, लेकिन जैसे ही अगले पाँच साल बाद आप चेक करेंगे तो यहाँ एक करोड़ और छियानवे हज़ार। ये व्यक्ति इससे चार गुना पैसे डिपॉजिट कर रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी आने वाले समय में रिटर्न दोनों का बराबर होने वाला है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इनकम पैसा कमाने पर काम नहीं कर रही है और यहाँ पर इनकम पैसा कमाने पर काम कर रही है। आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप इस बात को कितनी गहनता से समझते हैं। आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, बारह परसेंट करें, दस परसेंट करें, आठ परसेंट करें, छः परसेंट करें, पाँच परसेंट करें, साढ़े पाँच परसेंट करें, कुछ भी कैलकुलेशन करें, पावर ऑफ compound interest की पावर को समझें। और जब आप किसी भी कैलकुलेशन के आधार पर कैलकुलेशन करेंगे, इन्फ्लेशन गैप को लेकर चलेंगे, सीजीआर को लेकर चलेंगे, जो भी दिमाग में आपके है हर चीज़ को लेकर चलेंगे, तो आप पाएंगे कि केवल और केवल सही डिसिप्लिन और लॉन्ग टर्म तक इन्वेस्टमेंट करने से ही आपका पैसा आपके लिए कई गुना मल्टीप्लाई हो पाएगा। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और अगला कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।